पिछले वीडियो में हमने देखा था कि यदि आपके पास एक विद्युतवाही पाश यानी करंट कैरिंग लूप है तो यह एक चुंबकीय क्षेत्र यानी Magnetic field उत्पन्न करता है, जो बहुत हद तक एक छड़ चुंबक के जैसे होता है। लेकिन यह पूरी तरह से छड़ चुंबक के जैसे, बार मैग्नेट के जैसे नहीं होता, क्योंकि यदि आप इस छड़ चुंबक के अंदर देखें तो आप पाएंगे कि यहाँ एक लंबा क्षेत्र है जहाँ चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं यानी Magnetic field लाइंस लगभग सीधी हैं। ये पूरी तरह से तो नहीं, लेकिन काफ़ी हद तक सीधी और समानांतर हैं, है ना? ये दिखाई दे रहा है ना यहाँ पर। लेकिन यदि आप हमारे कृत्रिम चुंबक को, आर्टिफिशियल मैग्नेट को देखें तो आप देखेंगे कि जहां Magnetic field लाइन सीधी हैं वह क्षेत्र बहुत छोटा है, इसलिए यह एक बड़े छड़ चुंबक के बजाय एक बहुत ही छोटे छड़ चुंबक के जैसा है। तो अब सवाल ये है कि हम किसी तरह से क्या एक ऐसी चीज़ बना सकते हैं जो बिल्कुल एक बड़े छड़ चुंबक के जैसे Magnetic field उत्पन्न करती हो, जहां एक बड़ा क्षेत्र ऐसा हो जिसमें Magnetic field लाइंस सीधी हों। चलिए पता लगाते हैं। तो हम इसे कैसे कर सकते हैं। सोचिए क्या होगा यदि हम यहाँ एक और विद्युतवाही कुंडली लाएं। मान लीजिए कि ये हमारी दूसरी धारावाही कुंडली है और इसे हम यहाँ नीचे रखते हैं। अब यह कुंडली इस पहली कुंडली के बिल्कुल समान है, तो यह इस Magnetic field के समान ही अपना एक अलग चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगी, है ना। इसे हमने यहाँ अलग रंग में दिखाया है। अब लेकिन याद करें कि चुंबकीय क्षेत्र कभी भी आपस में एक दूसरे को काट नहीं सकते, इंटरसेक्ट नहीं कर सकते, इसलिए इन दो कॉइल्स का नेट Magnetic field ऐसा नहीं दिखेगा क्योंकि यहाँ वे एक दूसरे को आपस में काट रहे हैं। तो क्या होगा, दोनों चुंबकीय क्षेत्र आपस में मिल जाएंगे और एक नया चुंबकीय क्षेत्र बनाएंगे जो कुछ इस प्रकार दिखेगा। वाओ, तो ये है हमारा संयुक्त चुंबकीय क्षेत्र, कंबाइंड Magnetic field. अब हमारे पास यहाँ एक सीधा क्षेत्र है और यहाँ भी एक सीधा क्षेत्र है, लेकिन बीच में ये थोड़ा सा फूला हुआ है। तो हम इसे कैसे सीधा कर सकते हैं? मुझे यकीन है कि आप समझ ही गए होंगे। तो आइए हम बीच में एक और विद्युतवाही लूप जोड़ते हैं और देखते हैं कि क्या ये सीधा होता है। यदि हम यहाँ एक और करंट कैरिंग कॉइल जोड़ते हैं तो अब ये भी अपना एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगी, जिसे यहाँ हमने एक अलग रंग में दिखाया है। अब ये अभी देखने में थोड़ा अव्यवस्थित लग रहा है, लेकिन याद रखिए चुंबकीय क्षेत्र कभी भी आपस में नहीं काटते, इंटरसेक्ट नहीं करते। तो अब यह नया Magnetic field पिछले Magnetic field के साथ मिल जाएगा और हमारी तीनों कॉइल्स का कुल Magnetic field कुछ इस प्रकार दिखेगा।
अब इस Magnetic field को देखें, पहुँच रहे हैं ना हम अपने लक्ष्य के करीब, लेकिन फिर भी हमारे पास ये छोटे फूले हुए क्षेत्र हैं। यहाँ भी कुछ हिस्सा फूला हुआ है, यहाँ भी। तो अब मुझे यकीन है कि आप जानते हैं कि हमारा अगला कदम, अगला स्टेप क्या होने वाला है। अब हम बीच में और अधिक कॉइल्स जोड़ते चले जाएँगे। तो चलिए थोड़ा बड़ा सोचते हैं। मान लीजिए कि हम बीच में 50 कॉइल्स जोड़ देते हैं। हम सभी 50 कॉइल्स को यहाँ बनाने वाले नहीं हैं, लेकिन आप ये मान लीजिए कि हमने 50 कॉइल्स जोड़ी हैं। मुझे पूरा भरोसा है कि आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि अब क्या होगा। अंदर का चुंबकीय क्षेत्र लगभग सीधा हो जाएगा और ये क्षेत्र भी सीधे हो जाएँगे और सभी कुंडलियों का, सभी कॉइल्स का नया Magnetic field कुछ इस प्रकार दिखेगा। हो गया ना काम? ये बिल्कुल वैसा ही है, वैसा ही दिख रहा है जैसा हम चाहते थे। इस प्रकार यदि हमारे पास बहुत सारे विद्युतवाही पाश यानी करंट कैरिंग लूप्स होते हैं तो यह एक छड़ चुंबक के जैसे, बार मैग्नेट के जैसे व्यवहार करते हैं। अब इस संयोजन को आसान बनाने के लिए अलग-अलग लूप्स या कॉइल्स लेने और उन्हें एक के ऊपर एक रखने के बजाय हम एक ही तार ले सकते हैं और उसे एक स्प्रिंग की तरह घुमा सकते हैं, जिससे हमें हमारे कई सारे लूप्स मिल जाएँगे। कुछ इस प्रकार। तो यहाँ हमने एक तार लिया है और उसे एक स्प्रिंग के जैसे कई बार घुमा दिया है। अब जब हम इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, करंट प्रवाहित करते हैं, तो यह चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। यहाँ हमें विद्युत धारा की वजह से चुंबकीय क्षेत्र मिल रहा है, इसलिए हम इसे विद्युत चुंबक यानी इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। और इस विशेष विद्युत चुंबक को, जिसकी आकृति पाइप के या ट्यूब के जैसे होती है, उसे हम परिनालिका या solenoid कहते हैं। इस नाम की उत्पत्ति जर्मन शब्द सोलन से हुई है, जिसका अर्थ होता है पाइप, और ओइडस का अर्थ होता है आकृति, शेप। तो जब भी आप किसी चीज़ को इस प्रकार इतनी बार घुमा देते हैं कि वह एक ट्यूब या पाइप के जैसा दिखने लगे, तो हम उसे solenoid या परिनालिका कहते हैं। और जब आप इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो यह एक छड़ चुंबक के जैसा व्यवहार करती है, जहाँ इसका एक छोर उत्तरी ध्रुव के जैसे और दूसरा छोर दक्षिणी ध्रुव के जैसे कार्य करता है। और पता है, स्थायी चुंबकों यानी परमानेंट मैग्नेट्स की तुलना में इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के अधिक फायदे हैं। जैसा कि नाम से पता चलता है, परमानेंट मैग्नेट्स का चुंबकीय क्षेत्र हमेशा परमानेंटली फिक्स्ड होता है यानी स्थायी होता है, आप इसे बदल नहीं सकते। लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेट्स में यदि आप धारा की स्ट्रेंथ बढ़ा देते हैं, प्रबलता बढ़ा देते हैं, तो आपका चुंबकीय क्षेत्र भी अधिक प्रबल हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। यदि आप धारा प्रवाहित करना बंद कर देते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र गायब हो जाएगा और विद्युत चुंबक इलेक्ट्रोमैग्नेट काम करना बंद कर देगा। ऐसे ही यदि आप धारा की दिशा को उलट देते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र भी उलट जाएगा और परिणाम स्वरूप ध्रुव भी, पोल्स भी उलट जाएँगे।
तो ये बहुत ही काम की चीज़ है क्योंकि आप इसके चुंबकीय क्षेत्र को नियंत्रित कर सकते हैं। इसका केवल एक ही नुकसान है कि यदि आप इसे लंबे समय तक उपयोग करना चाहते हैं तो आपको इसे लगातार विद्युत शक्ति प्रदान करनी होगी क्योंकि यह बिजली से चलता है। लेकिन यदि आपको एक स्थायी चुंबक को लंबे समय तक उपयोग करना है तो इसमें कोई खर्चा नहीं होता, यह बिना किसी लागत के काम कर सकता है। इसलिए हम जो काम करना चाहते हैं उसके आधार पर कुछ मामलों में, जैसे एमआरआई मशीनों में, चुंबकीय ट्रेनों में, जहां हम चुंबकीय क्षेत्र को बदलते रहना चाहते हैं, हम विद्युत चुंबकों का, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स का उपयोग करते हैं। लेकिन कुछ मामलों में जहां हमें चुंबकीय क्षेत्र को बदलने की आवश्यकता नहीं होती है, वहां स्थायी चुंबकों का उपयोग करना अधिक बेहतर होता है। अब यदि हमें विद्युत चुंबकों को और भी अधिक स्ट्रांग बनाना हो तो हम इसमें एक नरम लोहे की छड़, सॉफ्ट आयरन रॉड डाल सकते हैं। हम जानते हैं कि लोहा एक चुंबकीय पदार्थ है। इसका अर्थ है कि जब आप इसे चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो यह चुंबकित यानी मैग्नेटाइज्ड हो जाता है और एक चुंबक की तरह व्यवहार करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से पहले से ही उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र में वृद्धि हो जाती है और यह बहुत अधिक स्ट्रांग हो जाता है। लेकिन नरम लोहे का मतलब यहाँ ये नहीं है कि ये बिल्कुल एक तकिए के जैसा नरम होता है। नरम लोहे का अर्थ है ऐसा लोहा जिसे आसानी से मैग्नेटाइज किया जा सकता है और जब आप धारा प्रवाहित करना बंद कर देते हैं तो यह मैग्नेटाइजेशन, चुंबकत्व आसानी से ख़त्म भी हो जाता है। तो ये अस्थायी चुंबकों की तरह होते हैं और हमें यहाँ विद्युत चुंबकों के लिए एकदम यही चाहिए। लेकिन लोहे की एक और श्रेणी होती है जिसे हम कठोर लोहा, हार्ड आयरन कहते हैं। इसे चुंबकित करना, मैग्नेटाइज करना बहुत कठिन होता है, लेकिन एक बार जब आप इसे चुंबकित कर देते हैं तो इन्हें विचुंबकित करना यानी डीमैग्नेटाइज करना भी उतना ही कठिन होता है। इन पदार्थों का उपयोग हम स्थायी चुंबक बनाने के लिए करते हैं। तो इस वीडियो में हमने क्या सीखा? हमने सीखा कि यदि हम एक तार लेते हैं और उसे कई बार इस प्रकार घुमाते हैं जिससे कि वह एक पाइप का आकार ले ले, तो हम इसे solenoid या परिनालिका कहते हैं। और जब हम इसमें धारा प्रवाहित करते हैं तो यह एक छड़ चुंबक के जैसा चुंबकीय क्षेत्र, Magnetic field उत्पन्न करती है। हम ऐसे उपकरणों को विद्युत चुंबक, इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। और जब हम इसमें एक नर्म लोहे की क्रोड यानी सॉफ्ट आयरन कोर को जोड़ देते हैं जो कि आसानी से चुंबकित और विचुंबकित हो सकती है, तो हम इस तरह से चुंबकीय क्षेत्र को बढ़ा सकते हैं और विद्युत चुंबकों को बहुत अधिक शक्तिशाली बना सकते हैं।